Hi friends, welcome to my channel weekend Tadka by Isha Bakshi. Friends, आज Weekendtadka में मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ क्रीमी खीर की एक स्पेशल, बहुत ही स्पेशल जिसे कहें हम वो रेसिपी। फ्रेंड्स, कैसे ये क्रीमी बनती है, किस किस टाइम पर क्या-क्या चीज़ें खीर में डालें तो हमारी खीर क्रीमी बने, उसके लिए आपको देखनी पड़ेगी ये पूरी वीडियो। फ्रेंड्स, तो सबसे पहले हमने ये चावल लिए हैं हाफ कप। तो हमने हाफ कप इसलिए ये चावल लिए हैं क्योंकि जो खीर हम बना रहे हैं उसमें क्रीमीनेस ज़्यादा होनी चाहिए। तो चावल को अच्छे से हमने पानी में से धो लिया है कम से कम तीन से चार बार, और उसके बाद पानी में चावल को भिगो के रख दिया है हाफ एन आवर के लिए। उसके बाद हमने एक पतीला लिया जिसमें नीचे थोड़ा सा पानी डाल दिया है ताकि दूध हमारा साथ चिपके ना। तो ये पहला स्टेप बहुत ज़रूरी है, याद रखना आप सब जब भी खीर बनाएं तो नीचे पानी ज़रूर डालें, फिर उसके बाद दूध डालें और दूध को अच्छे से हिलाते रहें जब तक उबाला ना आ जाए। गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम ही रखना है आपको। तो आप दूध हिलाते रहेंगे तो आपका दूध भी नीचे आपने पानी ऑलरेडी डाल दिया है तो साथ लगेगा ही नहीं। तो हम हिला रहे हैं दूध को अच्छी तरीके से और चावल भी हमने भिगो के रख दिए हैं हाफ एन आवर के लिए। भीगे हुए चावल की खीर बहुत ही अच्छी बनती है फ्रेंड्स। और चावल भी हमने चावल टुकड़ा लिया है और आप देख सकते हैं बिल्कुल बारीक बारीक हैं चावल भी सारे के सारे। तो वो चावल जब दूध उबल गया था उसके बाद हमने चावल डाल दिए हैं और एकदम से ही हमने पीसी हुई इलायची डाली है। तो हमने इलायची भी डाल दी है और चावल भी डाल दिए हैं। अब दोनों चीज़ों को दूध में अच्छे से हम इसे पकने देंगे। कम से कम हम एक घंटा इसको बिल्कुल स्लो गैस फ्लेम पर अच्छे से अच्छे से बॉइल्ड होने देंगे जब तक हमारा जो ये जो दूध है रिड्यूस ना हो जाए और जब तक क्रीमीनेस ना आ जाए। क्रीमीनेस कैसे आती है खीर में? जब तक हमारा जो दूध है रबड़ी की तरह ना बन जाए ना, तब तक हम इसको हिलाते रहेंगे और बिल्कुल स्लो गैस फ्लेम पर ऐसे ही ढक के रखेंगे। तो 15 मिनट्स के बाद मैंने एक कढ़ाई ली है जिसमें मैंने वन स्पून देसी घी डाल दिया है और देसी घी में ही हम सारे ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट कर लेंगे। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट स्टेप है फ्रेंड्स कि ड्राई फ्रूट्स अक्सर काफ़ी सारे जने कच्चे भी डाल देते हैं, पर लेकिन अगर आपको क्रीमीनेस और रिचनेस चाहिए अपनी खीर में कि खाते सार सब कहें वाह मज़ा आ गया है, तो आप ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट कर लें अच्छी तरीके से और गैस का फ्लेम बंद करके उसके बाद आप किशमिश डालें और फिर अच्छे से मिक्सअप कर लें। और गैस का फ्लेम तो ऑलरेडी बंद ही है। फिर उसके बाद ये सारे ड्राई फ्रूट्स को एक बॉल में निकाल लिए।
और दूध को हम साथ के साथ हिलाते रहेंगे। आप देख सकते हैं कि चावल तो अच्छे से बॉइल्ड हो चुके हैं, बट लेकिन अभी जो दूध है वो रिड्यूस नहीं हुआ है, तो अभी हम हिलाते रहेंगे जब तक क्रीमीनेस ना आ जाए दूध में। और फिर उसके बाद हम डालेंगे, जब चावल अच्छे से बॉइल्ड हो जाएँगे ना, तो हम डालेंगे चीनी। तो चीनी मैंने इसमें वन बॉल डाली है क्योंकि हम इसमें जो खीर बना रहे हैं वो दो लीटर दूध की बना रहे हैं, तो हमने चीनी वन बॉल डाली है। आप चीनी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा डाल सकते हैं, बट रिमेंबर, याद रखना कि जब भी चीनी डालें तो चावल बॉइल्ड हो जाने चाहिए, कच्चे चावल में चीनी नहीं डाल डालनी है। तो जब चावल अच्छे से बॉइल्ड हो जाएं उसके बाद चीनी डालें और अच्छे से इसको बॉइल्ड होने दें, अच्छी तरीके से रोस्ट होने दें। आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छा कलर आना स्टार्ट हो चुका है खीर का, बट अभी भी हम धीरे-धीरे साथ के साथ इसको हिलाते रहेंगे और इसको अच्छे से बॉइल्ड होने देंगे। और ये जो खीर है आप सब भी बनाएं ज़रूर, क्योंकि ये खीर गर्मियों में ठंडी करके खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। और आपके घर कोई गेस्ट आ गए हैं, आप सोच रहे हैं डेजर्ट में क्या बनाएं, कुछ समझ नहीं आ रहा है, तो आप एक दिन पहले भी खीर बनाकर इसको फ्रिज में रख सकते हैं। और जब आपके घर गेस्ट आ जाएं तो आप उनको खाना खाने के बाद इसको सर्व कर सकते हैं, ठंडा तो बहुत ही अच्छी लगेगी। तो लास्ट में हमने डाल दिया है बादाम, काजू, किशमिश जो हमने घी में रोस्ट किए थे ना वो। तो आप देख सकते हैं कि दूध हमारा अच्छे से बॉइल्ड होना स्टार्ट हो चुका है और चावल अलग हैं और बिल्कुल दूध में मिक्सअप हो चुके हैं अच्छी तरीके से। तो अब हम इसको इस टाइम पर गैस का फ्लेम हम थोड़ा तेज़ कर देंगे तो और अच्छे से हम इसको उबाले आने देंगे कि अच्छे से ये चावल और ड्राई फ्रूट्स सब खीर में अच्छे से मिक्सअप हो जाए। ये बहुत ही टेस्टी खीर बनती है, आप सब ज़रूर ट्राई करना। आपने जब भी ड्राई फ्रूट्स डाले होंगे तो ऐसे ही डाल देते होंगे, तो इस मेरे कहने से आप रोस्ट करके ड्राई फ्रूट्स डालेंगे तो खीर में क्रंचीनेस भी रहती है और भी इस खीर और स्वाद लगती है। तो आप देख सकते हैं कि हमारी जो खीर है कितनी डिलीशियस लग रही है दिखने में। जितनी अच्छी ये दिखने में लग रही है ना, उतना ही अच्छा इसका टेस्ट भी है फ्रेंड्स।
और हमारी खीर लगभग पूरी अच्छी तरीके से रेडी हो चुकी है। इस टाइम पर हमने गैस का फ्लेम थोड़ा तेज़ कर दिया है और तीन चार उबाले अच्छे से तेज़ तेज़ हम आने देंगे और उसके बाद हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे, क्योंकि अच्छे से सब कुछ मिक्सअप हो चुका है और जो खीर चाहिए वैसी क्रीमीनेस आ चुकी है। ऊपर बहुत अच्छी ऐसी मलाई भी आ रही है, रबड़ी जैसी। आप देख सकते हैं खीर का कलर भी चेंज हो चुका है। तो हम गैस का फ्लेम उसके बाद बंद कर देंगे क्योंकि खीर ठंडी होने के बाद और गाढ़ी हो जाती है। तो आप देख सकते हैं इस टाइम पर हम गैस का फ्लेम बंद भी कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे अच्छे से। और जब ये थोड़ा नॉर्मल टेम्परेचर में आ जाएगा तो आप इसको फ्रिज में भी रख सकते हैं। अब हम इसको सर्विंग बॉल में सर्व करेंगे। ठंडी या गर्म, ये आपकी विश है, आप कैसा खाना पसंद करते हैं फ्रेंड्स। थैंक्स।